एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं नेहा the mayas channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं। आज की वीडियो में गाइस मैं आपको Patanjali ब्रांड के Divya ASHOKARISTH सिरप के बारे में review दूंगी। इसके बारे में बताऊंगी कि ये औषधि आपके बॉडी को किस तरीके से फ़ायदा देती है, इसके benefit, side effect, uses, price और डोज, इन सब के बारे में आज अपन डिटेल में बात करेंगे, डिटेल में इसका review करेंगे। तो गाइस Patanjali ब्रांड के बारे में तो आपने सुना ही होगा, ये अपने आप में बहुत अच्छा ब्रांड है जिसके मार्केट में काफ़ी सारे प्रोडक्ट मिलते हैं। इंडिया में इनके प्रोडक्टों की बहुत ही ज़्यादा सेल होती है। ये गाइस अधिकतर आयुर्वेदिक प्रोडक्ट बनाता है और इसके स्टोर भी आपको मार्केट में हर जगह मिल भी जाएंगे। और इससे पहले की कई वीडियो में मैंने आपको इस ब्रांड के प्रोडक्ट का review किया है। तो चलिए गाइस आज अपन इसी ब्रांड के Ashokarishta के बारे में बात कर लेते हैं। ये गाइस जड़ी बूटियों से मिलकर बनाई गई एक आयुर्वेदिक औषधि है जिसको Patanjali ब्रांड द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है। Ashokarishta का उपयोग गाइस व्यापक रूप से स्त्री रोगों के लिए किया जाता है। स्त्री रोगों की जो समस्याएं हैं, जो भी दिक्कतें हैं, उनके इलाज में इसका इस्तेमाल किया जाता है। मासिक धर्म की समस्याओं को दूर करने में ये औषधि काम में लाई जाती है। इसके अंदर गाइस अल्कोहल नामात्र के रूप में प्रेजेंट होता है, बहुत ही ज़्यादा नामात्र रूप से पाया जाता है। इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट मिलाए जाते हैं, सारे औषधीय तत्व मिलाए जाते हैं, सारे प्राकृतिक तत्व मिलाए जाते हैं जो कि आपके आ, महिलाओं की जो भी समस्याएं, जो भी दिक्कतें हैं, उन्हें दूर करने में मदद करते हैं। गर्भाशय में अगर कोई दिक्कत है या फिर और भी अन्य प्रकार की कोई दिक्कत हो, उनको सबको दूर करने के लिए Ashokarishta का इस्तेमाल किया जाता है। और गाइज अगर आपके पीरियड आ रहे हो तो उस टाइम अगर आपको बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा हो तो उस स्थिति में आप Ashokarishta का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर ऐसी जड़ी बूटियां मिलाई गई हैं जो कि आपके गर्भाशय को ताकत देने वाले संकुचन को नियंत्रित करती है, सर दर्द, कमर दर्द, मतली को भी कम करने में मदद करती है। इसलिए यह दर्दनाक पीरियड के दौरान Ashokarishta बहुत ही ज़्यादा लाभ करता है। इसके साथ साथ ही आपके स्वास्थ्य में भी सुधार लाने में मदद करता है और भी कई तरीके के इसके फायदे हैं। पाचन शक्ति को मजबूत बनाता है, मेटाबॉलिज्म में सुधार लाता है, भूख की कमी को भी दूर करता है, भूख बढ़ाने में मदद करता है। अगर आपको किसी भी प्रकार की स्वास्थ्य संबंधी चिंता हो, जैसे कि मासिक धर्म के दर्द, भारी पीरियड, बुखार, अपच, इस प्रकार की कोई भी चिंता हो तो निश्चित हो जाइए, Ashokarishta बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है जो कि आपके पेट दर्द से भी राहत दिलाने में मदद करती है। तो बात कर लेते हैं कि इसके अंदर कौन कौन से इंग्रेडिएंट मिलाए जाते हैं। इसके अंदर गाइस इंग्रेडिएंट के रूप में अशोक, गुड़ और भी काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट हैं, जैसे कि नगरमौत, सुंठ, दारू हल्दी, नेलोफो नेलोफर, हरद, बहेड़ा, आंवला, आम, सफ़ेद जीरा, वासा, सफ़ेद चंदन, ये सारी चीज़ इसके अंदर बराबर मात्रा में पाई जाती हैं जो कि आपके पीरियड जैसी समस्या को दूर करती हैं, पीरियड में होने वाले दर्द से आपको राहत देती हैं। अशोक, मुस्ता, बिबितकी, जीरका, वासा, धातकी, ये और भी अन्य प्रकार की इसके अंदर औषधियाँ मिली गई हैं जो कि मासिक धर्म के समय होने वाले दर्द को कम करने में मदद करती हैं। इसका सेवन गाइस, अगर इसका सेवन जो करना है आपको दिन में दो बार लेना है इसको, या फिर एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर लें कि किस तरीके से लेना है, किस तरीके से नहीं लेना, क्योंकि गाइस हर किसी की बॉडी की स्थिति अलग अलग होती है, मेडिकल स्थिति अलग अलग होती है, किसी को फायदा देती है तो किसी को नुकसान भी कर सकती है। वैसे तो गाइस Ashokarishta सिरप का इस्तेमाल हमेशा भोजन के बाद करना चाहिए, क्योंकि खाली पेट इसका सेवन करना प्रभावी नहीं होता, ये अच्छे से प्रभाव नहीं दिखा पाती। या फिर आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर लें कि किस तरीके से लेना है, किस तरीके से नहीं लेना, क्योंकि डॉक्टर एकदम करेक्ट सलाह देंगे, क्योंकि वो आपकी बॉडी की स्थिति के बारे में जानते हैं कि आपको क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत नहीं है। अगर आप पहले से ही गाइज कोई और सप्लीमेंट ले रहे हो, कोई और दवा ले रहे हो इससे रिलेटेड, तो गाइज आप डॉक्टर को जरूर बताएं कि आप कौन सी दवा ले रहे हैं, कौन सी दवा नहीं ले रहे, क्योंकि ये सारी चीज़ बताना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है। पर भोजन के बाद इसका सेवन करना है, पाँच से दस एम एल लेना है दिन में दो बार, या फिर एक बार भी ले सकते हैं, पानी के साथ आपको लेना है इसको। पर इसकी ज़्यादा खुराक इस, इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर आपकी खुराक ज़्यादा मात्रा में लेते हैं तो आपको इसका साइड इफेक्ट भी हो सकता है। आप बोलेंगे कि इसको हम कहाँ से खरीदें, तो गाइस ये आपको मार्केट में इजीली तरीके से मिल जाती है, मार्केट से आप परचेज कर सकते हैं, इजीली तरीके से मिल जाएगी। या फिर आप इसे ऑनलाइन भी Patanjali के स्टोर पे जाके, या फिर आप इसे अमेज़न से भी खरीद सकते हैं, जैसा आपको सही लगे, सस्ता अफोर्डेबल लगे वहाँ से आप इसको खरीद सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। मैं तो गाइस आपको ऑनलाइन खरीदने के लिए सजेस्ट करूंगी, क्योंकि ऑनलाइन ही आपको काफ़ी अच्छे डिस्काउंट में मिल जाती है। गाइस ये सिरप अगर आपको मार्केट में नहीं मिल रही हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसकी लिंक भी शेयर की हुई है, उस लिंक पर क्लिक करके भी आप इस प्रोडक्ट को परचेज कर सकते हैं। सत्तर रुपये इसका प्राइस है गाइस, सस्ता अफोर्डेबल है, तो आप इसका आज ही इस्तेमाल करें, आज ही मार्केट से लेके आएँ, जो कि आपके सभी प्रकार की महिलाओं की जितनी भी दिक्कतें हैं, स्त्री रोगों के लिए एकदम अमृत है जे, जो कि आपके पीरियड की प्रॉब्लम, जो पीरियड के टाइम में होने वाली दिक्कतें हैं उन्हें दूर करने में मदद करती है। सो गाइस आज की वीडियो में बस आपको इतना ही बताना चाहूँगी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, फ्रेंडों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आपको हमारे नए नए वीडियो की अपडेट मिलती रहे, नई नई जानकारियाँ मिलती रहे। और गाइस बेल आइकन पर जरूर प्रेस कीजिए, जिससे जो भी हम वीडियो डालते हैं टाइम टू टाइम आपके पास पहुंचती रहे और उस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग आपका कंफ्यूजन दूर होता रहे। फिर भी गाइस अगर आपको इस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग या किसी अदर प्रोडक्ट के रिगार्डिंग कोई भी जानकारी जाननी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं, हम आपके लिए हमेशा अवेलेबल रहेंगे, आपकी सहायता जरूर करेंगे। पर याद रखें गाइस, डॉक्टर की सलाह के बिना सेवन ना करें, खुराक से ज़्यादा मात्रा में ना लें। चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।